जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम फिर से बात करने वाले हैं जनरल नॉलेज के कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो कि दोस्तों आपकी जो फोर्सेस के रिटन एग्जाम्स होते हैं, जैसे कि आपके सामने जो स्क्रीन पे फोर्सेस के कुछ फोर्सेस के मैंने नाम लिखे हुए हैं, इनके रिटन एग्जाम में ये जीके के क्वेश्चन बार बार रिपीट होते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, भारत के प्रथम सीडीएस कौन है? सीडीएस की फुल फॉर्म होती है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। तो ऑप्शन हैं आपके, option A V K Singh, option B Arup Raha, option C Manoj Mukund Naravane and option D है बिपिन रावत। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है आपका ऑप्शन डी बिपिन रावत। ठीक है, जी हाँ दोस्तों, बिपिन रावत भारतीय सेना के प्रथम चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने हैं। ठीक है, और इस समय जनरल कौन है इंडिया के? इंडिया के जो जनरल हैं वो हैं मनोज मुकुंद नरवणे। तो दोस्तों जो बिपिन रावत जब रिटायर हुए तो उनके बाद में मनोज मुकुंद नरवणे के लिए इंडियन आर्मी का जनरल बनाया गया है। ठीक है, और इनका दोस्तों प्रमोशन होके ये पहुंच गए थे सीडीएस के पोस्ट पे, जो कि अभी अभी इंडिया में शुरू की गई है, इससे पहले कोई भी सीडीएस नहीं था। तो ये भारतीय सेना के प्रथम सीडीएस हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो की तरफ चलते हैं। भारत में सबसे अधिक तांबा निकाला जाता है। ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए मयूरभंज में, ऑप्शन बी आगरा में, ऑप्शन सी सुंदरगढ़ में एंड ऑप्शन डी है आपका सिंहभूमि में। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है आपका ऑप्शन डी सिंहभूमि में। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत में लोहा इस्पात का निजी कारखाना है। ऑप्शन है आपके टाटा आयरन एवं steel company Jamshedpur, option B है India iron and steel company Kolkata, option C है Reliance India and option D है ए और बी दोनों। तो क्वेश्चन नंबर दो तीन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी ए और बी दोनों। जी हाँ दोस्तों, भारत में लोहा इस्पात का जो निजी कारखाने हैं वो टाटा आयरन एवं स्टील कंपनी जमशेदपुर और इंडिया आयरन एवं स्टील कंपनी कोलकाता, ये दोनों ही हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, भारत में गन्ने का किस राज्य में सबसे अधिक उत्पादन होता है? ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और हरियाणा। तो क्वेश्चन नंबर फोर के सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। जी हाँ दोस्तों, भारत में जो गन्ने के उत्पादन में अग्रणी राज्य है, यानी कि जो पहला राज्य है, प्रथम राज्य है जिसका प्रथम स्थान है गन्ना के उत्पादन में, वो उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा पूरे इंडिया में गन्ने का उत्पादन किया जाता है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको एक बात बता देता हूं कि आपके जो डिफेंस के स्टाफ के जो एग्जाम होते हैं, जैसे कि SSC GD के अंतर्गत आने वाली पूरी फोर्सेस और इंडियन आर्मी और भी डिफेंस के स्टाफ के जो भी एग्जाम्स होते हैं, उनमें इसी तरह से क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, आप ये नहीं सोचना कि अगर आर्मी का एग्जाम है तो उसमें आर्मी से संबंधित ही जीके के क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। जनरल नॉलेज के नॉर्मल टाइप के क्वेश्चंस आते हैं जो कि मैं आपके लिए इस वीडियो में बता रहा हूँ। तो आप अगर मेरे साथ में अगले दो महीने तक भी लगे रहे तो मैं हंड्रेड परसेंट आपको गारंटी दे सकता हूँ कि आपके लिए जो जीके के क्वेश्चंस होंगे उनको आप अपने पेपर में हंड्रेड परसेंट सही करके आएंगे सभी के सभी क्वेश्चंस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, आधुनिक ढंग का पहला कागज कारखाना भारत में कहाँ स्थापित हुआ? ऑप्शंस हैं आगरा उत्तर प्रदेश, नेपानगर, बाली और इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी बाली कोलकाता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, केंद्रीय रेशम बोर्ड की स्थापना कब हुई? ऑप्शन हैं आपके ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनचास में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सैंतालीस में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ पचास में एंड ऑप्शन डी है आपका उन्नीस सौ अड़तालीस में। तो केंद्रीय रेशम बोर्ड की स्थापना हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ उनचास में। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनचास। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप ये वीडियो की पीडीएफ फाइल को फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel Shiva online classes को टेलीग्राम पे सर्च करके इसे ज्वाइन कर लें। यहाँ पर दोस्तों मैं जो भी वीडियोस की पीडीएफ फाइल होती हैं यहाँ पर अपलोड करता रहता हूँ, तो आप यहाँ से दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, किस राज्य को रत्नगर्भ कहा जाता है? ऑप्शंस हैं आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटक और उत्तराखंड। तो दोस्तों जो रत्नगर्भ कहा जाता है वो कहा जाता है आपके आंध्र प्रदेश के लिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, नोट छापने की प्रेस मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो जो नोट छापने की प्रेस है वो मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं, ग्वालियर, भोपाल, इंदौर और देवास। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी देवास में। मध्य प्रदेश के जो देवास जिला है उसमें नोट छापने की प्रेस स्थित है।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, उत्तर प्रदेश का ऐसा कौन सा जिला है जिसकी सीमा चार प्रदेशों को छूती है? दोस्तों मैं आपको एक बार बता देना चाहता हूं कि ये जो प्रश्न है ये हंड्रेड परसेंट आपके लिए एग्जाम्स में मिलता रहता है, ठीक है। मतलब ऐसे बहुत ही कम एग्जाम होते हैं जिसमें ये प्रश्न आता नहीं है, ज़्यादातर एग्जाम में इस टाइप के प्रश्न ही आते हैं, तो ये प्रश्न आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश का ऐसा कौन सा जिला है जिसकी सीमा चार प्रदेशों को छूती है? ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं। ऑप्शन ए है सोनभद्र, देवरिया, भदोही और बलिया। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है आपका ऑप्शन ए सोनभद्र। सोनभद्र उत्तर प्रदेश का इकलौता ऐसा जिला है जिसकी जो सीमा है वो चार प्रदेशों को छूती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस एक दिसंबर उन्नीस सौ पचास, सत्रह फरवरी उन्नीस सौ उनचास, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन और इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर प्रदेश का दोस्तों जो स्थापना दिवस मनाया जाता है वो मनाया जाता है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन के लिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है ऑप्शन सी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह, कांच और बालू के उत्पादन में भारत में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? कांच और बालू ये जो दो चीज़ें हैं इनके उत्पादन में भारत के अंदर उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है, ठीक है। तो ऑप्शन आपके सामने आ चुके हैं, तृतीय, द्वितीय, प्रथम और चतुर्थ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी प्रथम स्थान है उत्तर प्रदेश का, ठीक है। तो ये थे दोस्तों आज के ग्यारह क्वेश्चंस जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, सिलेक्टेड लेवल के क्वेश्चंस थे आपके लिए। तो इस क्वेश्चन की जो पीडीएफ फाइल है उनको आप हमारे Telegram Channel से डाउनलोड कर लीजिए करें, बिल्कुल फ्री में डाउनलोड होते हैं ये। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें और अपने दोस्तों के से भी बोलें कि हमारे चैनल की जो वीडियोस हैं वो बहुत ही अच्छी हैं और इनके लिए भी सब्सक्राइब करने के लिए आप लिंक शेयर कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर मैं नोट भी डालता हूँ दोस्तों हमेशा कि मैं खुला कहता हूँ, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है कि मेरी जो अगर मैं बता दूंगा कि मेरी वीडियो किस एग्जाम्स के लिए हैं तो मेरे और जैसे रेलवे हैं, उसके बाद में और जो सिविल डिफेंस सिविल्स की जॉब होती हैं वो लोग नहीं देखेंगे, कोई बात नहीं। मैं केवल आपके लिए जो डिफेंस को ज्वाइन करना चाहते हैं केवल उनके लिए मैं ये स्टडी मटेरियल तैयार करता हूँ, ठीक है। तो मुझे इससे कोई परवाह नहीं है कि मेरा कोई अदर जो जॉब वाले होते हैं वो अगर मेरे वीडियोज़ को नहीं भी देखें तो कोई प्रॉब्लम नहीं। मैं बिल्कुल साफ साफ लिखता हूँ कि मेरे जो वीडियो है वो केवल डिफेंस के एग्जाम्स के लिए हैं, ठीक है। ऐसा आपने Youtube पर आज तक कोई भी चैनल नहीं देखा होगा जो आपको ये बता दे कि आपकी वीडियो है जो किस एग्जाम्स के लिए हैं। मतलब एकदम से क्लियर कोई नहीं बताता है, ठीक है। सभी बोलते हैं कि एसएससी भी ले लेंगे, उसके बाद मतलब जितने भी उस समय की वैकेंसीज चल रही होंगी इंडिया में सभी के लिए बोलेंगे, लेकिन मैं बता रहा हूँ मैंने जो आपको जीके के क्वेश्चंस लिए हैं पूरे के पूरे डिफेंस को एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए लिए गए हैं। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।